तो जय हिंद साथियों, ये स्वागत है आप सभी का अपना इसी YouTube channel G N V study centre में। दोस्तों आज की इस वीडियो में वेन आरेख पार्ट टू का वीडियो दोस्तों लेकर आए हैं। इससे पहले वेन आरेख पार्ट वन का वीडियो कराए थे दोस्तों। अगर इस चैनल पर आप नए हैं और कोई भी मैथ या Reasoning का अगर आपको चैप्टर का क्वेश्चन चाहिए तो हमारे G N V study centre पर जाए दोस्तों, और वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा और आसानी से समझ में आ जाएगा। क्योंकि जिस लॉजिक से हम जो भी वीडियो बनाते हैं, एकदम कमज़ोर से कमज़ोर छात्र हो या टैलेंट छात्र हो, सबके लिए कराते हैं दोस्तों। एकदम बेसिक से चालू करते हैं और एकदम जीरो से स्टार्ट करके पूरा जो भी चैप्टर का क्वेश्चन आता है सबको एकदम ख़त्म करते हैं। तो आइए देखते हैं आज पार्ट टू के वीडियो में दोस्तों जो भी वेन आरेख का क्वेश्चन है उन सबको करा रहे हैं और इसके बाद जो भी क्वेश्चन बचेगा उसको पार्ट वाइज कराएंगे दोस्तों, सब क्वेश्चन को कराएंगे दोस्तों। सिर्फ आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहने की ज़रूरत है, आसानी से एकदम डाउट जो भी है क्लियर हो जाएगा। देखिए पहला जो क्वेश्चन है आज का वो थोड़ा सा देखिए, यहाँ पर S S C C G L दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए दोस्तों, जो भी क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट किया हुआ रहता है उसी को हम कराते हैं ताकि जो भी डाउट है आप लोग के मन में क्लियर हो जाए। आइए देखते हैं आज का पहला जो क्वेश्चन है उसको चालू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन को देखिए, पहला क्वेश्चन दिया है कि दिए गए नीचे के शब्दों से बनने वाले सही वेन आरेख की पहचान कीजिए। शब्द क्या दिया है पहले उसको देखिए। यहाँ पर दिया है वर्ग दिया है, आयत दिया है, बहुभुज दिया है। S S C C G L दो हज़ार सत्रह का दोस्तों ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो शब्द दिया है उससे आपको क्या करना है, जो यहाँ पर इमेज दिया हुआ है इसमें सही इमेज की पहचान करना है। वर्ग दिया है, आयत दिया है, बहुभुज दिया है। तो थोड़ा सा वेन आरेख की क्वेश्चन को जानने के लिए कुछ जनरल नॉलेज की अगर जानकारी आपको होगा वेन आरेख की क्वेश्चन बनाने के लिए तो आसानी से और भी थोड़ा हेल्प मिलेगा आपको बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, वर्ग आयत बहुभुज। पहले ये आप जानते होंगे कि बहुभुज से क्या क्या बनता है या वर्ग कैसा होता है, आयत कैसा होता है, बहुभुज क्या है, तो थोड़ा सा बनाने में मदद मिलेगा। देखिए वर्ग क्या होता है, आयत क्या होता है, बहुभुज क्या होता है। बहुभुज यानी बहुत से भुजाओं से जो मिलकर बनता है उस, उसे क्या कहते हैं, बहुभुज। आयत क्या है, आयत एक बहुभुज है। आयत, आयत की आकृति कुछ इस प्रकार से होती है। ये क्या हो गया, एक आयत हो गया, तो ये आयत हो गया। वर्ग कैसा होता है, स्क्वायर। तो देखिए वर्ग में चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी एक दो से अधिक जो भुजाओं से मिलकर बनता है उसे बहुभुज कहते हैं। बहुभुज यहाँ पर देखिए आपके सामने बना है, ये बहुभुज की उदाहरण हो सकता है, है भी। तो देखिए यहाँ ये वर्ग हो गया, ये आयत हो गया। अब थोड़ा सा यहाँ पर एक बात समझिए, आयत ये वर्ग। अब देखिए सभी वर्ग एक आयत होता है। आयत की परिभाषा क्या होता है, आमने सामने की भुजा बराबर हो, क्या हो, आमने सामने की भुजा क्या हो, बराबर हो। यानी आयत में इसके सामने की भुजा बराबर होनी चाहिए, इसके सामने की भुजा बराबर होनी चाहिए। वर्ग में क्या होता है कि चारों भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो सभी वर्ग एक आयत हैं, लेकिन सभी आयत एक वर्ग नहीं है दोस्तों। सभी वर्ग क्या हैं, एक आयत हैं, सभी वर्ग एक आयत हैं, परंतु सभी आयत एक वर्ग नहीं है। ये आपको मालूम होना चाहिए कि सभी वर्ग एक आयत हैं, लेकिन सभी आयत एक वर्ग नहीं है, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। आयत का ये नियम है कि आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, तो वर्ग में भी तो आमने सामने की भुजाएं जो यहाँ पर हैं, यहाँ पर भी उतना ही है, इधर जितना है उतना इधर भी है। तो वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, चारों भुजाएं। आयत में आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, तो सभी वर्ग एक आयत हो सकता है, हो जाएगा, लेकिन सभी आयत एक वर्ग नहीं होगा दोस्तों। तो यहाँ पर है बहुभुज के अंदर, बहुभुज के अंदर आपका क्या बनेगा, बहुभुजे से आयत बना है और बहुभुजे से क्या बना है, वर्ग बना है दोस्तों। तो आपका राइट आंसर की पहचान करना है। तो अब चलिए सीधे फिगर पर चलते हैं। फिगर क्या है, यहाँ पर ए ऑप्शन क्या है, यहाँ पर एक बड़ा सा सर्किल है, उसके अंदर क्या है, दो छोटा छोटा सर्किल है, यानी इंडिकेट करेगा। अगर इसको आप बहुभुज बड़ा वाला को मानिएगा, आयत और वर्ग अलग अलग दो मानिएगा, तो दो तो अलग अलग मान लीजिए बहुभुज के ही उदाहरण है, तो दो अलग अलग कैसे होगा बहुभुज के अंदर। तो ये आपका आंसर ए जो है ये सही नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि बहुभुज एक बड़ा कीजिएगा तो उसी के अंदर आयत और क्या आता है आपका वर्ग आता है, तो दो ये अलग अलग हैं ए में और बहुभुज ऊपर से हैं, तो ये आपका राइट आंसर नहीं होगा। यहाँ पर देखिए बी क्या कह रहा है, बहुभुज मान लीजिए अगर ये है बड़ा, तो बहुभुज से, बहुभुज के अंदर आयत, यानी बहुभुज से ही आयत बना है और बहुभुज से क्या बना है, ये आपका वर्ग बना है। तो इस तरह से अगर आप समझिएगा तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, कि बहुभुज के अंदर आयत आ जाएगा, आयत के अंदर क्या आ जाएगा, वर्ग आ जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर, या वर्ग के अंदर आयत आ जाएगा। देखिए क्योंकि बहुभुजे से बना है आयत और वर्ग बना है, यहाँ पर दिखा दिए हैं, तो आपका बी राइट आंसर हो जाएगा और आगे देखने की जरूरत नहीं है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आसानी से आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, ज़बरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं इसके बाद वाले क्वेश्चन को। चलिए दो नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है, सही वेन आरेख की पहचान कीजिए। शब्द दिया है चिंता बुद्धि शक्ति। अब आपको ये ज्ञात करना है कि चिंता बुद्धि शक्ति का सही यहाँ पर रिलेशन किसमें दिख रहा है। तो देखिए चिंता बुद्धि शक्ति, चिंता करना, यहाँ पर बुद्धि दिखाना, यहाँ पर शक्ति दिखाना, मान लीजिए तीनों अलग अलग शब्द दिखाई दे रहा है आपको। अगर सही से नहीं सोचिएगा तो वेन आरेख की क्वेश्चन में दोस्तों एकदम बिल्कुल गलत हो जाएगा। देखना है आपको जो चिंता बुद्धि शक्ति, क्या इसका रिलेशन कुछ अपने आप में है। देखिए शक्ति अलग चीज़ है, शक्ति दिखाना दूसरा बात हो गई, बुद्धि से काम करना यानी बुद्धि अलग चीज़ हो गया, चिंता यहाँ पर है तो चिंता भी करना दूसरी बात है, यानी सबका अलग अलग संबंध है, सब एक में नहीं है, न एक दूसरे के पूरक हैं। तो मान लीजिए सब जब एक नहीं है तो यहाँ पर ए वाला यानी शक्ति के अंदर बुद्धि, बुद्धि के अंदर चिंता या चिंता के अंदर शक्ति, शक्ति के अंदर बुद्धि अगर कीजिएगा तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। आपको सही पहचान करना है तो ये गलत हो जाएगा। आपको ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, गलत। बी क्या कह रहा है, यानी एक को शक्ति मानिएगा उसके अंदर चिंता बुद्धि मानिएगा, ये एक को बुद्धि मानिएगा और चिंता शक्ति को मानिएगा तो ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि तीनों अलग अलग हैं। तो तीनों अलग अलग किस ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है, सी में दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पर मान लीजिए चिंता हो गया या ये शक्ति हो गया, फिर यहाँ पर बुद्धि या चिंता अलग अलग हो गया सब पार्ट्स, तो ये आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। डी आगे दे, देखने की जरूरत नहीं है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। देखिए देखना है आपको जो रिलेशन क्या चल रहा है, क्या रिलेशन बन रहा है, ऐसे सोचिएगा तो नहीं बन पाएगा, थोड़ा सा डीप में जाना होगा आपको सोचने के लिए, तभी क्लियर होगा। दो नंबर क्वेश्चन हो गया। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर शब्द पति पत्नी परिवार से नीचे बने वेन आरेख में सही वेन आरेख की पहचान कीजिए दोस्तों। क्या दिया है, पति दिया है, पत्नी दिया है, उसके बाद क्या दिया है, परिवार से जो वेन आरेख सही बनेगा वो सही वेन आरेख की पहचान करना है। तो देखिए मान लीजिए कि क्या है यहाँ पर, पति है, उसके बाद पत्नी है, उसके बाद परिवार है। तो थोड़ा सोचिए, परिवार के अंतर्गत ही पति और पत्नी आएंगे ना कि नहीं आएंगे। तो परिवार मान लीजिए एक परिवार हो गया, यहाँ पर मान लीजिए कि कोई परिवार हो गया, इस परिवार के अंतर्गत ही तो पति और पत्नी आएंगे। तो ऐसा इमेज कहाँ पर दिखाई दे रहा है, किस ऑप्शन में दे रहा है, देखिए फैमिली हो गया, पूरा परिवार हो गया, उसमें ये पति पत्नी या पत्नी इधर पति, कोई दिक्कत नहीं। तो इस, इस तरह की आकृति कौन सा दिखाई दे रहा है, जो राइट आपका आंसर हो जाएगा तो बी, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। परिवार के अंतर्गत तो ही ना पति और पत्नी आएंगे, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चलिए हम उम्मीद करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आप समझ गए होंगे आसानी से। इसके बाद देखते हैं आगे वाले। चलिए यहाँ पर आगे वाले क्वेश्चन है, देखिए जज चोर अपराधी से, जज चोर अपराधी का सही वेन आरेख क्या होगा, यहाँ पर दिया है क्वेश्चन, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों। तो देखिए क्या दिया है, जज चोर अपराधी। पहले क्या करते हैं, जो भी शब्द यहाँ पर दिया गया रहता है वेन आरेख के लिए, उसको सही से पहचानते हैं, समझते हैं, सही से पढ़ते हैं, उसके बाद उस पर सोच करके आप डायग्राम को फॉलो कीजिएगा। यहाँ पर क्या दिया है देखिए, यहाँ पर दिया है जज चोर अपराधी का सही वेन आरेख। देखिए अब आपको समझना है कि तीनों का जो डायग्राम बनेगा किस तरह का बनेगा। देखिए यहाँ पर चोर दिया है और अपराधी दिया है, तो चोर अपराधी में कुछ रिलेशन होगा, या तो कुछ चोर अपराधी हो सकता है या कुछ अपराधी चोर हो सकता है। ऐसे भी हो सकता है कि चोर अपराधी हो सकता है या अपराधी चोर हो सकता है, तो अपराधी के अंतर चोर आ सकता है या चोर के अंतर अपराधी आ सकता है, लेकिन जज अलग है इन दोनों से। तो मान लीजिए कि ये चोर हो गया, ये कुछ चोर अपराधी हो सकते हैं लेकिन जज तो अलग होगा, कंफर्म है, या कुछ चोर अपराधी हो सकते हैं लेकिन जज अलग होगा। तो डायग्राम इस तरह का कहाँ पर दिखाई आपको दे रहा है, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दिया है बी में, मान लीजिए चोर हो गया तो चोर के अंदर जज अपराधी तो नहीं होंगे, या ये जज हो गया तो जज के अंदर चोर चोर अपराधी नहीं होंगे, अपराधी के अंदर जज और चोर नहीं होंगे। तो आपका ये तीनों अलग अलग हैं तो अलग अलग भी नहीं होगा, क्योंकि कुछ अपराधी चोर हो सकता है या कुछ चोर अपराधी हो सकता है, जज अलग हो जाएगा। तो आपका बिल्कुल कौन सा डायग्राम अलग है सबसे, ए ऑप्शन सही है, क्योंकि कुछ चोर अपराधी हो सकते हैं या कुछ अपराधी चोर हो सकते हैं, लेकिन जज अलग हैं। तो ए क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन है ऑटोमोबाइल कार मोटरसाइकिल का सही वेन आरेख। यहाँ पर पहले क्वेश्चन को पढ़िए, ऑटोमोबाइल दिया है, कार दिया है, उसके बाद क्या दिया है, मोटरसाइकिल दिया है। क्या इसका सही वेन आरेख यहाँ पर होगा? डायग्राम को देखिए, वाक्य जो दिया है ऑटोमोबाइल कार मोटरसाइकिल, इनमें क्या रिलेशन है देखिए। अगर ऑटोमोबाइल में देखा जाए तो कार मोटरसाइकिल हो सकता है कि नहीं, कुछ लोग को तो मन में आता होगा कि ऑटोमोबाइल कार मोटरसाइकिल ये तीनों अलग अलग हो गया, लेकिन नहीं। देखिए यहाँ पर कार दिया है, कार को ऑटोमोबाइल के अंतर्गत माना जाता है। मोटरसाइकिल है, इसको भी ऑटोमोबाइल के अंतर्गत माना जाता है दोस्तों। अगर आप सोचिएगा कि मोटरसाइकिल ऑटोमोबाइल के अंतर्गत नहीं आता है तो ऐसा कुछ नहीं है, गलत हो जाएगा। ऑटोमोबाइल का ही ये कार है और ये मोटरसाइकिल ऑटोमोबाइल के अंतर्गत ही आता है। तो ऑटोमोबाइल मान लीजिए ऑटोमोबाइल हो गया, इसके अंदर कार हो गया और इसके अंदर क्या हो गया, मोटरसाइकिल हो गया। तो ऑटोमोबाइल के अंदर ही ना ये दोनों आया, कार और मोटरसाइकिल। तो आपका इस तरह का डायग्राम कहाँ है देख लीजिए, इस ऑप्शन में है ऑटोमोबाइल, उसके अंदर कार और ये मोटरसाइकिल। तो सी ऑप्शन में है, ये ऑटोमोबाइल हो गया, कार हो गया, ये मोटरसाइकिल, या मोटरसाइकिल कार ऑटोमोबाइल के अंतर्गत। तो ये आपका डायग्राम मैच कर रहा है जिस हिसाब से शब्द दिया है, तो आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इसके बाद। चलिए अब देखते हैं आगे। छः नंबर क्वेश्चन है व्हेल मछलियाँ मगरमच्छ का वेन आरेख। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, व्हेल मछलियाँ मगरमच्छ बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। इसका डायग्राम क्या होगा, इमेज क्या होगा, यहाँ पर देखिए वेन आरेख क्या होगा। व्हेल दिया है, मछलियाँ दिया है, मगरमच्छ दिया है। अगर आप सोचिएगा कि व्हेल मछलियाँ एक ही हैं तो ऐसा कुछ बात नहीं है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। व्हेल क्या है, सबसे बड़ी स्तनपायी है। व्हेल ये स्तनपायी है, मछलियाँ ये अलग हो गई, मगरमच्छ ये भी अलग हो गया। तो इसका डायग्राम मान लीजिए व्हेल हो गई, मछलियाँ भी अलग हो गई, क्योंकि व्हेल स्तनपायी होती हैं जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, और भी नियत तापमापी हो, नियत तापी होते हैं, वे स्तनपायी जो होते हैं उनके शरीर पर कुछ बाल होते हैं, माने बहुत सारे उदाहरण हैं स्तनपायी के, लेकिन व्हेल को स्तनपायी के अंतर्गत क्या किया जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। तो ये स्तनपायी हो गई, ये मछलियाँ हो गई यहाँ पर, उसके बाद ये मगरमच्छ मान लीजिए यहाँ पर हो गया, तीनों अलग अलग हो गया। तो इस तरह का डायग्राम कहाँ मैच कर रहा है देख लीजिए, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, व्हेल, मछलियाँ, मगरमच्छ, तो बी ऑप्शन में है, तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए उसके बाद देखते हैं आगे वाले क्वेश्चन कुछ और हैं उसको। चलिए अब देखिए सात नंबर क्वेश्चन है, संगीतकार पुरुष महिला का सही वेन आरेख। तो मान लीजिए यहाँ पर दिया है क्या, संगीतकार पुरुष महिला। तो मान लीजिए कि ये संगीतकार अगर ये हो गई कोई भी महिला या पुरुष, ये तो कंफर्म नहीं है, मान लीजिए संगीतकार हो गया, तो कुछ महिलाएं संगीतकार भी हो सकती हैं या कुछ पुरुष भी संगीतकार हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। ये संगीतकार में मान लीजिए महिला भी आ सकती, संगीतकार में महिलाएं भी आ सकती हैं, पुरुष भी आ सकता है। तो ये संगीतकार हो गए, इसमें महिलाएं या पुरुष दोनों हो सकते हैं। तो इस तरह का डायग्राम किस में है देख लीजिए, ए में है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए हम उम्मीद करते हैं कि आसानी से आप लोग समझ गए होंगे। मिलेंगे इसके बाद वीडियो में। जय हिंद।